असलाम अलेकुम दिस सलीम फ्रॉम स्क्रीज गैडमी इस वीडियो में हम सिखेंगे कि हम इस तरीके से इंटर्नल डूब्लिकेट कॉंटेंट चेक कर सकते हैं तो हम जाएंगे siteliner.com के ओपर और यहां भी अपनी website का link क्लिकेंगे उसके बाद क्लिक करेंगे go के ओपर तो यह हमारी website को duplicate content के लिए चेक करेगा और उसके बाद बताएगा duplicate content के issues किन pages पे हैं तो यह हमें बता रहा है कि इन pages पे बहुत ज्यादा duplicate content issues है 94%, 91%, 90% तो अगर हम इसके उपर क्लिक करें तो यह हमें बता रहा है कि 1346 words जहां वो copied है तो यह सारे जो red color में highlighted हैं यह सारे copied हैं तो आप देख सकते हैं investor of location chain की गई है बाकी सारा content same है तो हम इसे further check करने के लिए इस line को copy करते हैं और जाएंगे google के ओपर और यहां पर लिखेंगे double mutations इसके अंदर paste करेंगे उसके बाद space आगे site और उसके बाद आगे website का name तो यहां पर यह एक results हो रहा है अगर यहां पर क्लिक करें repeat पे तो यह हमें बता रहा है कि 19 pages में same content यूज़ हो रहा है तो अगर इन्हें open किया जाए और find किया जाए तो आप देख सकते हैं कि same content है तो आप या तो इससे remove कर सकते हैं या फिर 301 retract कर सकते हैं या फिर इससे update कर सकते हैं तो वीडियो देखने क्षक्रिया और भी था आपको इस concept की समझागी होगी अला फिर थे